आप देख रहे हैं दखल न्यूर्ट यह दशेरा वायुसेना के लिए खास रहा वायुसेना के बेडे में राफेल को शामिल करने के लिए रक्षा मंतरी राजनाथ सिंग मेरिनेक स्थिद दसा एविएशन प्लांट पहुचे और राजनाथ सिंग ने राफेल का शस्त्र पूजन किया इस मौके पर राफेल के साथ भारत और फ्रांस के बीच रक्षा डील को लेकर एलान भी किया राजनाच सिंग की शस्त्र पूजा से ही राफेल फाइटर जेट मिल गया लेकिन फ्रांस से हिंदोस्तान आने में अभी अगले साल मैं तक का इंतजार करना पड़ेगा फ्रांसी सी रक्षा मंतरी फ्लोरेंस पारले भी इस खास लमहे की गवहा बने राजनाच सिंग की फ्रांस के राश्ट्रपती एमनुल मैंकरो से भी मुलाकात हुई इस अफसर पर एमनुल मैंकरो ने इसलामिक आतंक के खिलाफ पूरी ताकत से लड़ने की बाद कही है भारत ने फ्रांस से कुल 36 राफेल लड़ा को विमान खरीदे हैं और वो सारे फाइटर जेट 2022 तक हिंडोस्तान आ जाएंगे सबसे पहले चार विमान आएंगे और इसके बाद भी चार चार की किस्तों में ही 32 विमान आ जाएंगे इन में से 18 राफेल अंबाला एर बेस पर तैनात होंगे जबकि बाकी 18 विमान पश्चिम बंगाल के हाशिमारा बेस पर है नागपुर में संग प्रमुक मोहन भागवत ने कहा कि बहुत दिनों बाद ऐसा लग रहा है कि देश में कुछ होने लगा है हाल ही में इस रोद्वारा मिशन चंद्रयान टू को लौज किये जाने की भी आरिसस प्रमुक द्वारा तारीफ की गई उन्होंने कहा कि भारत के विज्ञान का दुनिया में भी अभिनंदन हो रहा है भागवत ने कहा कि परिवर्तन कई लोगों को पसंद नहीं होता देश में परिवर्तन हो रहा है जो कुछ लोगों को पसंद नहीं आ रहा हाला कि भागवत ने नसीहत भी दी कि आश्वस्त होकर लापरवा नहीं बने पूरी सफलता नहीं मिली लेकिन जितनी मिली वो भी सारी दुनिया का ध्यान आकर्शन करने के लिए और सारे विश्व में भारत के वईज्यानिकता का बहुत धिकता का प्रभाव जमाने में परियाप्त दी और वो हुआ थारी दुनिया ने अभिननन किया 26370 को निश्व प्रभावी कर दियाग था इस निर्ने की आरेसेस प्रमुक मोहन भाव द्वारा तारीफ की गई पूर मुखमती दिगवेजे सिंग ने आरेसेस प्रमुक मोहन भाववत को लेकर बड़ा बयान दिया दिगवेजे सिंग ने कहा कि मोहन भाववत जिजदिन मारतमा गांधी का राष्टा अपना रहेंगे उस दिन मौब लिंचिंग जैसे सारे अपराब रुख जाएंगे जिजदिन मोहन भाववत एक जुटा का संदेश और एक्टा का पालन करेंगे उस दिन सारी समस्या हल हो जाएगी गौर तलवे के RSS प्रमुक मोहन भाववत ने विजदिशमी की मौकी पर नाकपुर में कहा कि मौब लिंचिंग शब्द पश्चिमी देशों से आया है ये शब्द RSS पर थोपा जा रहा है हम एक्टा का पार्ट पढ़ाते हैं इस दिन मोहन भाववत जी एक जूटता का संदेख देखकर उसका पालन करने लगेंगे सारी समस्या समाप्त हो जाएगी मौब लिंचिंग भी खतम हो जाएगी नफरत भी खतम हो जाएगी प्रेम और सद्भाव और महात्मा गांदी का रास्ता अपना लेगी उस दिन हमारी सारी शिकायची समाप्त हो जाएगी उदर पूर जनसंपर्ग मंतरी नरुत्तम इश्चा ने दिगवेज सिंग के बयान पर पलटवार करते हुए कहा कि दिगवेज सिंग के पास कुछ नहीं है वो चर्चा में बेने रहना चाहते हैं इसलिए बहुंद भागवत के लिए ऐसा बोल रहा है बहुंद भागवत ने जो काव उसत्त है दिगवेज सिंग को एक बार बैठ कर सोचना चाहिए कौर से जाती और भाषा के नाम पर देश को बाटने की कोशिश की महान भागवत देश में अखंटा के लिए मर्ग मिटने का संकल पर दिलाने वाली वेखती है बहुंद जी ने जो बयान दिया है वो बिल्कुल सही है दिगवेज सिंग जी को स्वयम को अपने माइड को सेट करके सोचना चाहिए कि इस तरह की विवाजन कारी और विटन कारी बाते वो क्यों करते है मुझे लगता है वो जान पूच कर ऐसा मोनती है तो कि अब उनके पास और कोई मार्ग रहा नहीं है चर्चा में रहने का मुख्यमंदरी कमलनाद के साथ वारता विफल हो जाने के बाद मध्यप्रदेश के ट्रांसपोर्टर्स शनिवार से हरताल पर चले गए थे हरताल के तीसरा दिन होते ही त्योहारी सीजन के चलते व्यपारियों में हर कंप मच गया था और हर कोई कमलनाद सरकार को कोश रहा था ऐसे में ततकाल सरकार ने ट्रांस्पोर्टर्स के साथ मीटिंग कर उनकी पांच में से चार मांगे मान ली हैं इस मीटिंग में परिवाहन मंत्री गोविन सिंग राजपूत और ट्रांस्पोर्टर्स अधिकारी और प्रदेश कॉंग्रेस के वरिष्ट नेता गोविन गोयल भी मौजूद रहे इसा हर्ताल में कई व्यापारी संगठनों ने भी समर्दन दिया था ट्रक टैंकर के पहिये थमने से रोजमर्रा की जरुवत की वस्तूओं की अपूर्ती पर कई जगहां असर दिखने लगा था और बहुत बड़ी फुर्टिका होगी त्रक वालों ने इस बात को समझा और जो इनकी मांग थी आसकर के एक मांग थी कि जो टैक्स है जो लाइफ टाइम हम ले रहे थे अब इन लोगों कहना है कि हम लाइफ टाइम ही देने कुंते जान है और उसको एक्षे भी कर दिया जाए जो कि विवस्ता पहले थी उस विवस्ता के लिए हम लोगा ने बादा जो पहले जिस तरी कैसे चलता था वैसे ही चलिए और जो अन्में हमारी चार मांगे जिए माल अतर जारी ट्रांस्पोर्टर्स की हरताल का असर ई-कॉमर्स कंपनियों पर भी पड़ा मध्यप्रदेश से किये गए करोणो ओडर कैंसल हो गए इस बीज इंदौर और आसपास के इलाकों में पेट्रोल की किलत होने का मामला सामने आया था ट्रांस्पोर्टर्स लगातार हैं मांग कर रहे थे कि प्रदेश में इंधन पर लगने वाले वैट को कम किया जाए दूसरे प्रदेशों की अपेक्षा मध्य प्रदेश में इंधन पर ज्यादा वैट होने से बड़ी समस्या का सामना करना पड़ता है अब एक मातर इस मसले पर भविश में चरचा होगी और सरकार अपने कदम वापस नहीं लेती है तो एक बार फिर ट्रांस्पोर्टर हर्ताल पर चले जाएंगे। पुलिस भी मौके पर पहुँच चुकी है घटना के बाद वहां मौजू दूसरे बच्चों ने तुरंत इसकी सूचना ग्रामीडों को दी जिसके बाद ग्रामीड यहां पहुँचे और बच्चों को बाहर निकाला लेकिन तब तक उनकी मौत हो चुकी थी। मातन चागया है बताय जा रहा है कि दूसरे बच्चों की सूचना के बाद के बाद ग्रामीड तलाब में उत्रे और एक एकर बच्चों की तलाश कर बाहर निकाला अचानक दशहरे की खुशी गम में बदल गई। मद्द परदेश में अतिवर्षा से काफी नुकसान हुआ है जिससे लेकर मुखमती कमलनात ने राजपाल लाल जी टंडन से मुलाकात की। कमलनात ने कहा कि मैं परदानमंत्री मोदी से भी इसे लेकर मिल चुका हूँ। परदेश को 13,000 करोड रुपे की आवशक्ता है। राजपाल से भी इस वेशे को लेकर लंबी चर्चा की गई। कॉंगरस नीता और राजपा सांसद वेवेक तंखा की राजपाल पर टिपनी को लेकर कमलनात ने कहा ये उनकी अपनी व्यक्तिकत रहा है। इसमें सरकार का कोई मत नहीं है। राजपाल की कोई नाराजगी भी नहीं है। ना कभी होगी। कमलनात ने कहा कि मैंने बार के साथ ही परदेश के बारे में बहुत सारी चर्चा राजपाल से की। राजपाल क तीकमगड के बलदेवगड थाना छेतर के पपावनी गाओं के समीप बीजेपी विधायक राहुल सिंग की पजेरो जीप की चक्क से तीन बाइक सावारों की मौत हो गई घटना के बाद पीडितों के परिजनों और ग्रामीडों ने टीकमगड छतरपुर मार्ग पर चक्का करके भाग गये घटना स्थल से विधायक लिखे होने वाले अक्षर भी तूटे हुए मिले इसके बाद भाजपा विधायक राहुल सिंग के खिलाफ मामला दर्श किया गया है घटना के अनुसार रवी पुत्र नंदू अहिरवार बिजेंद्र और मदन अहिरवार बरेठी गाउं जा रहे थे तब ही पपावनी गाउं के मंदिर के पास पीछे से भाजपा विधायक राहुल सिंग लोधी के वाहन ने उन्हें टक्कर मार दी इससे रवी अहिरवार और बिजेंद्र अहिरवार की खटना इस्तल पर ही मौत हो गई और एक अन्य बाइक पर सवार मद जीब द्वारा बाइक को टक्कर मारी गई और वे ही गाड़ी चला रहे थे इस खटना से नाराज परिजनों ने शवो को पी-म के लिए ले जाने से इंकार कर दिया मौके पर SDM विकास आननवा प्रभारी तहसिलदार कमलेश कुश्वा ने ग्रामीडों को समझाने का प्रयास किया लेकिन वे किसी की बात को सुनने के लिए तयार नहीं हुए ग्रामीड विधाय के मौके से भागने से बेहद नरास थे कर दी गई है खरगापुर विधायकर राहुल सिंग ने कहा कि मैं फुटेर गाउं में सुभा से ही कारिक्रम में था मुझे विरूधियों द्वारा साजिश कर जब्रन फसाय जा रहा है कॉंग्रिस नेटा और गॉल्या रियासत के प्रमुग जोति रादित्य सिंध्या ने पारंपर एक तरीके से दशेरे का पर्व मराया उन्होंने कहा दशेरे का यह पर्व बहुत कुछ सिखाता है अपने जीवन को जीए तो अन्याय की खिलाफ जिओ अपने आसपास अन्या जन्दा के लिए इस शेत्र के लिए दशेरा हमारी लिए केवल एक त्योहार नहीं दशेरा हमारी लिए केवल एक धार्निक महत्वता दिवस नहीं लेकिन उस दशेरे के मूल्य और सधांत को हमें अपने जीवन में दिन अप्रती दिन उस दशेरे पर सिंध्या ने परामपरागत पूजन किया सिंध्या छतरी रामलीला मैदान भी पहुचे और भगवान श्री सीताराम जी की आरती में शामिल हुए जोतिर अदित्य सिंध्या के साथ उनकी पत्ली प्रेदर्शनी राजे सिंध्या पुत्र महा आर्यमन सिंध्या और पुत्री अनन्या राजे सिंध्या भी थी नक्सल प्रभावेत दंतेवाडा जिले में सुरक्षा बलों और नक्सलियों के बीच मुटबेड की खबर है जबकि सुरक्षा बल्कि एक जवान के गंबी रूप से घायल होने की जानकारी भी सामने आ रही है घायल जवान को बहतर उपशार के लिए रायपुर बेजा गया है दंतेवाडा जिले में कटे कलियांड शेतर में पुलिस और सुरक्षा बल्लों की सियुक्त पाटी मंगलवार की सुबह सर्चिंग पर निकली थी इसी दोरान डबा की जंगलों में पुलिस और नक्षिलियों के बीच मुढ़वेड हो गई नक्षिलि पहले से घात लगाकर बैठे हुए थे और सुरक्षा बलों को देखते ही उन पर फाइरिंग शुरू कर दी पुलिस अधिक्षक अभिशिक पल्लब भी गटना इस्थल पर पहुंचे हैं अत्रिक पुलिस बल को गटना इस्थल के लिए रवाना किया गया है इसके बाद नक्षिलि वहां से भाग खड़े हुए हैं फाइरिंग रुखने के बाद अब मुढबिड इस्थल पर सर्चिंग की जा रही है एक कहावत है कि सैयाब बने कुदवाल तो डर काहेका यह कहावत छतरपूर पुलिस पर ठीक बैटती है क्योंकि जिस हर्श फारिंग पर प्रशाशन की रोक है वही रोक पुलिस के अधिकारी खुद तोड रहे हैं दशेरा पर पुलिस लाइन में पुलिस अधिकारियों ने शफ्तर पूजन का कारिक्रम रखा है जन में डियाइजी अनिल माहिश्वरी सहित एसपी और एडिशनल एसपी शामी हुए और फिर शस्त्रू की पूजा की गई इसके बाद बाहर आकर सभी ने सारवजनिक इस्थान पर खड़े होकर बारी-बारी से हर्श फायर किया गॉर्टलव है कि हाल ही में हर्श फायरिंग में एक युवकी मौत हो चुकी है पूलिस अब तक पता नहीं लगा सकी है जिसको देखते हुए हिंदू संगठनों ने धर्ना और हर्टाल की चितापमी दी है संगठन का कहना है कि वो पिडित परिवार के साथ खड़े है और अगर दो दिन की अंदर कोई कारवाई नहीं हुई तो वो भूखरताल में बैट जाएंगे बताया जा रहा है कि चक्रानिवासी इशाक खान भी उसी दिन से गायब है आशंका जताई जा रही है कि युवाक मयां का आपरहन किया गया है इशाक की कार बरामत की गई है जिसने खून के निशान मिले है जिसे पुलिस ने जाँच के लिए भेश दिया है हिंदू संगठनों ने पुलिस अधिक्षक कार्या ले पहुचकर जाँच को लेकर एक ग्यापन सवपा है के परिवार का पूरा साथ देंगे और चाहे ग्रफतारी हो चाहे जिल जाना पड़े चाहे भूकर तो जो भी करना पड़ेगा हम लोग साथ हो उनके बद्धर पुलिस का कहना है कि वो जाच के करीब है जल्द ही केस को सॉल्व कर लिया जाएगा जितने संदिक्द हैं उनक कि किनारे खेतों में डेरा डाल दिया था इस दौरान सेकडों की संख्या में ग्रामेण हला बोलकर हातियों को असुरक्षित तरीके से खदेडने के प्रयास में रगे रहे इस नजारे को देख वन विभाक का अमला भी सकते में आ गया था लेकिन इस घटना करम में कोई जन हातियों की निगरानी में लगे हुए लगभर 15 दिनों तक सेटलाइट कॉलर आईडी लगे हाती के दल ने राजपूर रेंज में उत्पात मचाया था कोशिश की जा रही है कि जिस रूट से हातियों का दल राजपूर रेंज में घुसा है उसी रूट से उन्हें वापस ल प्रदेश में कई जगह मेली लगी राम लीला का आयोजन हुआ और राम ने रावन का पुतला दहन किया विजदश्मी भगवान राम की विजए के रूप में मनाया जाता है साथ ही दुर्गापूजा के समापन के बाद प्रतिमाओं की विसर्जन का क्रम शुरू हो गया है यह शक्ति पूजा का पर्व शस्त्र पूजन लोगों ने हर्ष और उल्लास के साथ मनाया भारति संस्कृती वीर्टा की पूजक है शौरे की उपासक है व्यक्ति और समाज के रक्त में वीर्टा प्रकठो इसलिए दशेरे का उत्सव मनाया जाता है दशेरा का पर्व दस प्रकार के पापो काम क्रोध लोब मोह मद मत्सर अहंकार आला सहिंसा और चोरी के परित्या की सप्रेणा प्रदान करता है आप देख रहे हैं दखल नियूद संगीत की स्वर लहरियों से सांस्कृत एक ताने बाने तक चंबल के पीड़ों से नकसलवादियों के गड़ तक जोपड़ी से महलों तक ठेलों से मेलों तक पकडंडियों से सडकों तक गाउं से शेहरों तक व्यापार से उद्योगों तक राजडीती से कूटनीती तक दखल आप क्या हम आप देख रहे हैं दखल न्यूज